नमस्ते, आपका स्वागत है आज के टेक अपडेट में। चलिए शुरू करते हैं। Google Pixel 8a। Google ने Google I O 2024 पर Pixel 8a को लॉन्च करने की घोषणा की है, जो एक budget-friendly phone होगा। इसमें AI सुविधाओं में सुधार और सात साल की सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। Google और सैमसंग की साझेदारी। Google और सैमसंग ने Android और Galaxy smartphones के लिए AI अनुभवों को बेहतर बनाने के लिए साझेदारी की है। Formula E race car. Formula E ने Gen 3 Evo car का अनावरण किया है, जो Formula 1 कारों से तेज होने की उम्मीद है। यह सिर्फ 1.82 सेकंड में 0 से 60 मील प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। OnePlus 13। आने वाले OnePlus 13 में एक 6.8 इंच का 2K microcurved display, Snapdragon 8 Gen 4 SoC और मल्टीफोकल कैमरा प्रणाली होगी। दुनिया का सबसे बड़ा 3D printer. एक विशाल 3D printer ने 80 घंटे में एक घर का निर्माण किया है, जो निर्माण विधियों में क्रांति ला सकता है। Amazon Great Summer Sale. Amazon India का ग्रेट समर सेल ग्राहकों के लिए रोमांचक सेल की पेशकश करने का वादा कर रहा है। विप्रो पूर्व CEO Severance Pay. Wipro ex CEO Thierry Delaporte को 92.1 करोड़ रुपए दूसरी कंपनी न ज्वाइन करने के लिए देगा। Instagram Subscriptions. Instagram प्लेटफॉर्म पर सक्रिय क्रिएटर्स के लिए 20 लाख से अधिक सब्सक्रिप्शन हैं। Google के डेटा सेंटर निवेश। Google Indiana और Virginia में डेटा सेंटर में 3 बिलियन डॉलर का निवेश करने की योजना बना रहा है।
Dating apps user data. Tinder, Hinge और बम्बल जैसे Dating Apps विज्ञापन के लिए आपकी व्यक्तिगत जानकारी बेच सकते हैं। इलॉन मस्क की xAI Elon Musk Sam Altman के OpenAI को टक्कर देते हुए 6 बिलियन डॉलर जुटा रहे हैं। Samsung Galaxy S24 FE।
Samsung Galaxy S24 FE का नाम और मॉडल नंबर ऑनलाइन स्पॉट हो गए हैं। धन्यवाद।